Chennai Super Kings वाले अभी भी ये कह रहे हैं कि अभी तक महेंद्र सिंह धोनी की तरफ से इंडिकेशन और कंफर्मेशन नहीं आया है कि क्या वो आईपीएल 2025 खेलेंगे।
हम्म। कन्फर्म। हम्म।
मैंने इससे बकवास न्यूज आज तक नहीं सुनी।
Ruturaj Gaikwad कम से कम धोनी ओ, जडेजा भाई की तरह भागे तो नहीं थे कप्तानी से।
ये बात तो है।
बढ़िया से कर रहे थे और धोनी भाई ने जब बोला मेरी तरफ़ मत देखो अपने आप देखो।
थोड़ा सा मुश्किल है ये समझना कि 18 करोड़ वाला प्लेयर कौन सा होगा।
मेरे हिसाब से जडेजा को 18 करोड़ में लिया जाएगा सीनियरिटी वाले बेसिस पे।
ऐसा लग रहा है कि ये इनके पास वो वाली टीम नहीं है जिसमें पांच प्लेयर्स आप रिटेन करना चाहो पहले से पहले।
हाँ।
महेंद्र सिंह धोनी के बाद अगर कोई प्लेयर है जिससे चेन्नई सुपर किंग्स का बहुत ही डायरेक्ट कनेक्शन है तो वो है सुरेश रैना।
हम्म सुरेश रैना।
<laughs> इसके अलावा अगर आप देखें तो और जो प्लेयर्स हैं, इंडियन प्लेयर के नाम पर दीपक चाहर, अब शायद दीपक चाहर CSK से ज़्यादा वो एनसीए के लिए खेलते हैं।
एनसीए
<laughs> क्या आपको ऐसा लग रहा है कि ये मतलब कोई और तो ऐसा प्लेयर नहीं है जो 10 करोड़ की सीलिंग तोड़ेगा?
हाँ।
लगता है आपको?
कौन है?
तुषार देशपांडे।
अबे यार। IPL retention का चल रहा है सीजन और चेन्नई को मिल जाएंगे धोनी सिर्फ 4 करोड़ में because is a Thala for a reason. भाई यहां पर आई यार ये क्या रूल्स बनाए हैं। IPL रिटेंशन के बारे में बात करने के लिए हमारे साथ इस पॉडकास्ट में Abhishek Manchanda और Prashant Kapoor. प्रशांत, तुमने पहले यूं कर दिया, तुम्हें लगा कि पहले तुम्हारा नाम है,
और मेरा नाम मैं मैं हूं Abhishek Manchanda और ये है Prashant Kapoor.
मैंने यूनिवर्स के लिए एकदम बराबरी करने के लिए मैंने प्रशांत के नाम पे नमस्ते कर दी कोई बात नहीं।
पर मुझे ये बताओ कि यहां पर ये बाकी जो टीमें हैं जो विराट कोहली के लिए 18 करोड़ देंगी, रोहित शर्मा के लिए 18 करोड़ देंगी, सब अपने अपने आइकॉनिक प्लेयर के लिए 18 करोड़ देंगे,
हम्म।
हाँ।
हम्म।
ये Chennai Super Kings के पास क्या चीज है जो महेंद्र सिंह धोनी 40 करोड़ रुपए जिसको देने चाहिए जिस प्लेयर को, वो सिर्फ 4 करोड़ में मिल जाएगा?
तो चालीस करोड़ तो जा रहे हैं ना, पीछे से जा <laughs> पर्दे के पीछे से जा रहे हैं
पीछे से पर, पर सीमेंट
बड़प्पन है ये माही भाई का।
ये बड़ा
सीमेंट की बोरियों में, इंडिया सीमेंट्स की बोरियों में।
अरे सर
<laughs> बोले जो कोयल।
वो इतने बड़े आदमी है वो उनके एनुअल फ़ंक्शन के अंदर अपना आईडी कार्ड डाल के जाते हैं।
हाँ
हाँ।
ये बड़प्पन है माही भाई का।
ये बात तो है। ये ये मयप्पन है,
मैं
है जी? बड़प्पन बड़प्पन बड़प्पन।
गुरदास मयप्पन, अच्छा बड़प्पन, बड़प्पन।
बड़ा बड़ा
वो अरे कहाँ लेके जा रहे हो आप तो यार।
<laughs> पर चलिए मतलब शुरू करते हैं इस पॉडकास्ट को और यहाँ पर IPL रिटेंशन के बारे में थोड़ी सी जानकारी ये दे देते हैं कि 31 अक्टूबर डेडलाइन है
हम्म।
बिल्कुल।
और जो आईपीएल गवर्निंग काउंसिल की तरफ से और जो BCCI ने जो चीज़ें निकाली हैं वो ये है कि पहला रिटेंशन कोई भी टीम टोटल 6 खिलाड़ियों को रिटेन कर सकता है, उसमें से 5 जो हैं वो आप रिटेंशन या राइट टू मैच की तरीके से कर सकते हैं। एक अनकैप्ड इंडियन प्लेयर को आप 4 करोड़ में खरीद सकते हैं। और महेंद्र सिंह धोनी क्योंकि अनकैप्ड हैं, क्योंकि कोई मैच नहीं खेला ना उन्होंने इंडिया के लिए,
हम्म। हम्म।
हाँ।
खेल नहीं पाए वो।
हाँ वो दो हजार उन्नीस में, हाँ पाँच साल हो गए पूरे, पाँच साल, पंद्रह अगस्त पे।
<laughs>
लेकिन लेकिन ये जो रूल है जो हम कह रहे हैं तब से कि माही भाई चार करोड़ माही भाई चार करोड़ ये रूल किसके लिए बदला गया है?
हाँ
और ये रूल पहले मतलब पहले आपके बुक्स में था रूल
माही भाई के लिए।
हाँ हाँ।
बुक्स में था अचानक से याद आता है कि हमारे पास तो माही भाई है उनको खिलाने का एकदम सस्ता
हम्म।
नहीं, ये रूल आईपीएल में काफी टाइम से था, कभी किसी टीम ने यूज नहीं किया।
सुंदर टिकाऊ।
पिछले साल इसलिए हटा दिया क्योंकि यूज नहीं हुआ था, पर इस साल CSK को लगा कि यार हम ये यूज कर सकते हैं, तो उन्होंने उन्होंने कहा कि यार, और बाकी टीम ने भी सोचा होगा कि यार ये जो मोहित शर्मा है इनको भी यूज किया जा सकता है इस चीज में।
हम बेवकूफ हैं यहाँ पे। <laughs> हम क्या कर रहे हैं? हाँ। हाँ गुजरात टाइटंस।
चार करोड़ से ज्यादा कभी ना ले जाए मोहित शर्मा।
हम्म।
पीयूष चावला सोच ले जाने चालीस करोड़।
<laughs> ऑक्शन में अंबानी जी ने उठा के रखा हुआ है बिल्कुल।
हाँ पीयूष
हाँ पीयूष
यार ऑक्शन
चावला,
चावला।
ऑक्शन में जलवा लेकिन उन्हीं का ही होता दिल्ली वाले भाई साहब का।
हाँ
हाँ।
वो जो बाद में
बढ़ा के फिर हँसते हुए।
हम्म। पर भाई साहब उनके ऊपर बहुत सारे मीम्स तो बन रहे हैं, बढ़ाकर बढ़ाकर। एक बार इस चक्कर में वो नेगी साहब को ले गए थे, पवन नेगी ग्यारह करोड़।
<laughs> ग्यारह करोड़ के।
अरे हो जाता है कभी कभी क्या हो गया भाई?
पवन,
खेल खेल दो देखो किस भावना से खेल रहे हैं।
उस चक्कर में पवन नेगी आज तक नहीं पता चला कि कहाँ गए।
गायब।
भाई रिश्तेदार बारह करोड़ ले गए ना, ये कहकर कि इसके पास तो बहुत पैसा है।
इसके बाद बहुत पैसा इसकी इसकी जमीनें हड़पो।
लेकिन चलो अब शुरू करते हैं चेन्नई सुपर किंग्स के बारे में। कौन से वो चार खिलाड़ी हो सकते हैं, छह खिलाड़ी हो सकते हैं, कौन से वो पहले तीन खिलाड़ी डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि पहले तीन खिलाड़ियों का रिटेंशन रेट है अट्ठारह करोड़, चौदह करोड़, ग्यारह करोड़।
चार छः। हाँ।
अगर चौथा और पांचवा रिटेंशन करेंगे तो अट्ठारह करोड़ और चौदह करोड़ दोबारा देने पड़ेंगे, और अनकैप्ड कैटेगरी वाले प्लेयर को आप सिर्फ चार करोड़ में रिटेन कर सकते हो। तो महेंद्र सिंह धोनी चार करोड़ में रिटेन हो गए, उनके लिए ही ये रूल बनाया गया।
डन हो गए। हम्म।
ऑल्दो चेन्नई सुपर किंग्स वाले अभी भी ये कह रहे हैं कि अभी तक महेंद्र सिंह धोनी की तरफ से इंडिकेशन और कंफर्मेशन नहीं आया है कि क्या वो आईपीएल 2025 खेलेंगे।
हम्म। कन्फर्म। हम्म।
मैंने इससे बकवास न्यूज आज तक नहीं सुनी।
<laughs> झूठ बोल रहे हो।
जिस आदमी के लिए ये रूल बदल दिया गया, वो कह रहे हैं उसने अभी तक कंफर्म नहीं किया। ये क्या है
ये मास्टरमाइंड।
अरे अरे यार वो घुटने उठने की तकलीफ़ होगी क्या पता सोच रहे हो कि मैं लास्ट मोमेंट पे अरे लास्ट मोमेंट पे चेक कराएँगे ना कि वो मुड़ भी पा रहे कि नहीं आपने फिक्स लगवा लिया मुड़ ना पाए दिक्कत हो जाए।
अब तो ठीक करवा लिया उन्होंने घुटने। हाँ। अरे नहीं नहीं फुल
भाई? तब भी भाई देखिए, महेंद्र सिंह, मैं जब टीम देख रहा हूं चेन्नई सुपर किंग्स की, कहना नहीं चाहिए पर चार करोड़ रुपए महेंद्र सिंह धोनी के लिए ये अट्ठारह करोड़ भी खर्च कर देने पड़ेंगे, क्योंकि ये दो मतलब दो पैसे की टीम तो शायद बुरा हो जाएगा। मतलब बाकी लोगों को अगर आप देखोगे भाई, ये टीम अगर 2023 का आईपीएल जीत सकती है, 2021 का आईपीएल जीत सकती है, तो महेंद्र सिंह धोनी ने पता नहीं किस किस को प्लेयर बनाया है, तो कोई सी भी टीम दे दो महेंद्र सिंह धोनी के साथ, वो बना ही देंगे भाई, वो ले जाएंगे प्लेऑफ तक।
हम्म। हाँ। तो 120 करोड़ तो जो पूरा पर्स है वो धोनी के पास ही है।
हाँ तो चलो अब शुरुआत कर लेते हैं।
<laughs> एक्चुअली।
अभिषेक आपसे शुरू करते हैं कि आईपीएल में इस बार चेन्नई सुपर किंग्स के क्या रिटेंशन हो सकते हैं।
हम्म।
यार CSK के रिटेंशन एक तो है अपने धोनी भाई जो चार
हम्म। चलिए वो तो चार करोड़ हो गए, उनको तो साइड कर दिया मैंने।
हाँ।
नहीं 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 आप सबसे पहले धोनी भाई का नाम लेते हैं फिर बाकियों का नाम लेते हैं। आप आ,
अच्छा चार करोड़ वाला पहले में।
चाहे
हाँ आ, आप क्रोनोलॉजी समझिए।
और यस और वो अनकैप्ड है।
पहला पहला रिटेंशन धोनी है लेकिन वो अनकैप्ड है। हाँ तो इसलिए चार हैं।
वो वो चार करोड़ वाले हैं।
हाँ।
हाँ तो अब उसके बाद आ जाते हैं एक तो कप्तान साहब को रिटेन करेंगे शायद Ruturaj Gaikwad.
Ruturaj Gaikwad.
अब कितने पे करेंगे वो अपने आप देख लें कि ग्यारह में फिट करना है सोलह में चौदह में फिट करना है या अठारह में फिट करना है।
हम्म।
अब वो देख लें अपने आप के कप्तान को कितनी इज़्ज़त देनी है।
पर
छह करोड़ थी इनकी सैलरी पिछले साल।
अब भाई थोड़ा तो बढ़ा के दे सकते हैं क्योंकि क्योंकि Ruturaj Gaikwad कम से कम धोनी ओ, जडेजा भाई की तरह भागे तो नहीं थे कप्तानी से बढ़िया से कर रहे थे और धोनी भाई ने जब बोला मेरी तरफ़ मत देखो अपने आप देखो तो
पर Ruturaj गायकवाड़, ये बात तो है। हम्म
हम्म।
उन्होंने देखा और करा।
हम्म जी।
बिल्कुल।
ठीक है क्या हो गया? आप, आप आखिर में थोड़ा सा वो अन थोड़ा सा वो हो गए थे अनलकी हो गए थे वरना
बढ़िया कैप्टन। ऊपर से एशियन गेम्स के तो वैसे ही गोल्ड मेडल
ये
गोल्ड मेडल,
विनर हैं।
ये बात सही है लेकिन BCCI को बताइए जाके ये बात।
ये बात तो है।
वो वो ले ही नहीं रहे वो
हाँ
वो वो नहीं मान रहे।
टीम इंडिया में नहीं ले रहे उसको वो वो बैकअप की तरह ट्रैवलिंग रिज़र्व नहीं ले रहे उस आदमी को।
हाँ।
खैर
पर Ruturaj Gaikwad अभी इंडिया ए के लिए कैप्टन बनाया गया ना उनको।
हाँ हाँ।
हाँ।
ऑस्ट्रेलिया जा रहे हैं वो।
उनको तो ट्रैवलिंग रिज़र्व में भेजना ही है वहाँ पे बीजीटी के लिए।
कोई तो जा रहा है ऑस्ट्रेलिया गाइस।
वीज़ा होने के बावजूद।
कोई बात नहीं बहुत से लोग अमेरिका भी नहीं जाते हैं।
हाँ।
हाँ।
खैर वीज़ा होने के बावजूद।
पर चलो मतलब कई लोगों को इंटरनल जोक समझ में नहीं आ रहे होंगे।
आगे बढ़ते हैं।
आप पहले अपनी लिस्ट बता दो, लेनी देनी थोड़ी बाद में कर लेंगे।
हम्म।
कोई नहीं।
हाँ।
हाँ जी उसके बाद है आपके जडेजा साहब और फिर आते हैं दुबे साहब।
ठीक है। ओके,
ओह।
मेरी तरफ़ से ये तीन और धोनी भाई का मिला के चार नाम ये हो जाते हैं।
ठीक है। हम्म। और दो आरटीएम वो रख सकते हैं।
और आरटीएम के हिसाब से अब ये आ, मैं श्योर नहीं हूँ कि किसके लिए करेंगे बट रचिन रविंद्रा मुझे एक अच्छा नाम दिख रहा है।
हम्म।
मुझे तीक्षणा और तीसरा पथिराना।
हम्म।
और उतने स्लॉट्स नहीं है बट किसके लिए इस्तेमाल करना मुझे लगता है इन तीनों के बीच में शायद इस्तेमाल हो सकता है आरटीएम।
हम्म। ओके, तो चलो यहाँ पर इनको इनको लगता है कि तीन ही रिटेंशन के साथ जाएँगे, एक अनकैप्ड अलग रख देते हैं क्योंकि वो तो अनकैप्ड तो जा ही रहा है, उसके अलावा तीन रिटेंशन कह रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम्म।
जाएँगे।
इस पर मैं आपके ना वापस आऊंगा आपकी लिस्ट पर, क्योंकि इस लिस्ट में जो आपने तीन प्लेयर बताए हैं, थोड़ा सा मुश्किल है ये समझना कि 18 करोड़ वाला प्लेयर कौन सा होगा।
हम्म।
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 क्या वो प्लेयर को आप 18 करोड़ दोगे जिसने अभी तक प्रूव नहीं किया है उस तरीके से, जो कि Ruturaj Gaikwad हैं,
हम्म।
हम्म।
ठीक है, कप्तानी कर रहे हैं। क्या आप 18 करोड़ उस प्लेयर को दोगे जिसने टी ट्वेंटी से ऑलरेडी संन्यास ले लिया है, रविंद्र जडेजा, जिसके टी ट्वेंटी इंटरनेशनल्स में बहुत बढ़िया रिकॉर्ड्स भी नहीं थे?
जडेजा।
यार इसमें मतलब आपकी बात कोई मैं अग,
नहीं, मैंने कहा कि मैं इस पर आऊंगा। मेरे मेरे पास जो आपकी लिस्ट देखी तो उससे जो सवाल है, मैं पहले वो सवाल यूनिवर्स में थ्रो करना चाहता हूं।
ठीक है। वाह जी वाह।
या फिर आप 11 करोड़ पर या फिर किसी को भी आप जब आपने शिवम दुबे का नाम लिया तो आप उतना रिटेन करोगे। क्या शिवम दुबे अगर ऑक्शन में होते तो क्या 11 करोड़ तक जाते? ये कुछ सवाल हैं जो कि हम थ्रो करेंगे, पर आपकी ये जो लिस्ट सुनकर अच्छा लगा कि आपको लग रहा है कि तीनों इंडियंस को करना चाहिए रिटेन, बाकी दो जो हैं वो आरटीएम की तरह और थाला फॉर अ रीजन तो हैं ही।
हम्म। हम्म। हम्म।
आरटीएम और हो सकता है कि आरटीएम के लिए डेविन कॉनवे को भी शायद कंसिडर कर ले।
डेवन कॉनवे भी हैं, डेरिल मिचेल भी हैं, जिन्होंने CSK के लिए एक अच्छा रोल।
फीके रहे हैं।
बढ़िया।
हाँ बिल्कुल, चलो आप बताएं।
तो आ, मेरे तो सिर्फ दो ही रिटेंशन है और मतलब धोनी को हटा के <laughs> तो धोनी और Ruturaj Gaikwad और जडेजा।
ठीक है। हाँ हाँ हाँ। हम्म।
अब मेरे हिसाब से जडेजा को 18 करोड़ में लिया जाएगा सीनियोरिटी वाले बेसिस पे।
ओके।
वो अभी भी सोलह पे तो है ही है।
हाँ कि जडेजा और जब धोनी ने खुद ही पीछे हट गए थे कि 16 में जडेजा को रिटेन करो तो इसलिए जडेजा 18 पे ऋतुराज चौदह पे और उसके बाद धोनी है और राइट टू मैच के अंदर शिवम दुबे और डेवोन कॉनवे और एक जो राइट टू मैच बचा इसमें मैं तीन प्लेयर्स में कंफ्यूज हूँ या तो रचिन रविंद्र या तीक्षणा या फिर डैरल मिचेल।
हाँ। हम्म। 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 हम्म।
हम्म।
ठीक है तो चलो आपकी भी लिस्ट पर आएंगे क्योंकि CSK के साथ ऐसा लग रहा है कि ये इनके पास वो वाली टीम नहीं है जिसमें पांच प्लेयर्स आप रिटेन करना चाहो पहले से पहले ही।
हम्म। हाँ।
यार आई थिंक रिटेन तो कर सकते हैं।
पहले ही हाँ।
हमने केकेआर वाली जिस वीडियो में एक बार बात करी थी उसमें नीतीश राणा का पॉइंट अटक रहा था
हम्म।
हम्म।
कि यार ये 18 में करें, इसे 11 में करें, 14 में करें।
हम्म।
और तब एक पॉइंट मैंने कहा था कि अगर ये 18 14 11 18 14 ना होता और बाद में और
हम्म।
नौ और सात पाँच।
थोड़ा कम हो जाता कि आठ हो जाता, पाँच हो जाता, चार हो जाता, तब उस केस में आप ये सारे रिटेंशन देखते एक के बाद एक। इट्स जस्ट दैट कि अभी हम लोग कंफ्यूज इसलिए हो रहे हैं कि इनके बेस्ट प्लेयर्स ये चाहेंगे कि रिटेन करें अपना कोर मेंटेन करने के लिए, जो कि CSK की पुरानी आदत है
हम्म। हम्म।
हम्म।
कि कोर मेंटेन करते हैं अपना।
हम्म।
बट आपके दिमाग में वो आ जाता है कि यार क्या अट्ठारह करोड़ इन्हें देने चाहिए या नहीं, क्योंकि रिटेन करने लायक प्लेयर्स तो हैं,
हम्म बिल्कुल। हम्म हम्म।
हम्म।
पर आप पैसे को लेकर थोड़ा सा वो हो जाते हो।
देखिए हाँ
सीनियर सिटीजन टीम है ना। <laughs>
<laughs>
अब प्रॉब्लम ये है कि मेरी भी जो लिस्ट तैयार है वो मेरी लिस्ट बिल्कुल Abhishek Manchanda जैसी है।
सेम।
मैंने तीन प्लेयर्स को रिटेन किया है, एम एस धोनी
लोग तो कहते हैं हमारी शक्ल भी एक जैसी है।
<laughs> दिमाग भी।
<laughs> ये सेम बंदा बैठा है इधर और उधर।
हम्म।
MS Dhoni चार करोड़ पर, MS Dhoni again uncapped category में वो चार करोड़ तो हैं ही।
हम्म। हम्म।
उसके अलावा अट्ठारह करोड़, चौदह करोड़ और ग्यारह करोड़ के लिए तीन प्लेयर्स हैं, रविंद्र जडेजा, Ruturaj Gaikwad और शिवम दुबे। अब मुझे ऐसा सा लगता है, एक चीज़ तो है कि मुझे ये लगता है कि ये ऐसा करेंगे क्योंकि ये वो टीम है जो बताती है कि हम ना वैल्यूज़ में बहुत
हम्म।
हम्म।
आ, क्या कहते हैं, बहुत यकीन रखते हैं।
हम्म।
ये बहुत ज़्यादा दिमाग से नहीं दिल से डिसीजन लेने वाली टीम है,
हम्म।
हाँ करेक्ट।
क्योंकि दिमाग ये कहता है कि आप सिर्फ और सिर्फ धोनी के अलावा Ruturaj Gaikwad को ही रिटेन करो सिर्फ 18 करोड़ पर,
हम्म।
हम्म।
क्योंकि अगर ना तो मुझे लगता कि आज की तारीख में रविंद्र जडेजा 14 करोड़ पर जाने वाले हैं।
हम्म।
यार उनके फेवर में ना एक्चुअली एक पॉइंट अब और जाता है कि आप जैसे होता है कि हर साल हर बंदे का एक इंक्रीमेंट होता है,
हम्म
हम्म।
अगर उनका सोलह पे है, आप उनको अठारह पे अगर भेजते हो तो आप इस बेसिस पे भी कर सकते हो, भले वो इसी साल रिटायर हुए हैं टी ट्वेंटी फॉर्मेट से इंटरनेशनली, लेकिन वो वर्ल्ड चैंपियन बन के आ रहे हैं अब।
हम्म हम्म बिल्कुल।
तो इस बेसिस पे भी उनके भाव बढ़ सकते हैं, क्योंकि आप आप ये देखो कि जब सैम करन को लिया गया था
और जिस हिसाब से उन्होंने हाँ।
हम्म।
तब उनके भाव क्यों बढ़े थे, जबकि वो ऑस्ट्रेलिया में जीत के आए, वहां पे man of the Series बने वहां पे जाकर, और मैन ऑफ द मैच भी मेरे ख्याल से वो बने
जी। series. हम्म जी
हम्म फाइनल में।
थे उसमें फाइनल फाइनल में ही जाके।
जी फाइनल में।
तो तब उनके जो भाव बढ़े और पंजाब ने जो इतना उनके ऊपर पैसा स्प्लर्ज कर दिया वो इस बेसिस पे कि नहीं यार ये ऑलराउंडर है बंदा और वहां पे वर्ल्ड चैंपियन बन के आया, तो एक रेप्यूटेशन बन जाती है बंदे के अराउंड।
साढ़े अठारह करोड़।
फिर सैम करन ने बताया कि ना मैं बैटिंग करता ना मैं बॉलिंग करता, <laughs> मैं ऑल मैं हूँ ऑलराउंडर ही।
अब वो वो तो वो तो पंजाब की मुसीबत है ना कि वो लोग ये देखना भूल गए कि भाई वहां पे पिच देख ले, वहां पे मीडियम पेसर्स भी काम करते हैं, और यहाँ इंडिया में पिचेस देख लो, यहाँ पे मीडियम पेसर्स का पिचेस पे बन जाता है।
ऑलराउंडर गंदा खिलाड़ी। हम्म।
बिल्कुल।
हम्म क्या? हम्म, वही।
ऐसी की तैसी हो जाती है।
Pitch
हाँ ऐसी कितने
पर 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 इसीलिए जो मेरी भी लिस्ट है वो वही लिस्ट है और मैंने 18 करोड़ में रविंद्र जडेजा को रखा है और रविंद्र जडेजा को मैं 18 करोड़ में इसलिए रख रहा हूँ
it it sounds like pitches.
हम्म।
क्योंकि देखिए ये एक टीम है जिसने इस चीज़ से तो इनका लेना देना रहा नहीं कि किसने रिटायरमेंट ले लिया किसने नहीं लिया।
हम्म।
ये तो मोइन अली को भी साथ में लेकर चल रहे हैं इतने टाइम से,
हम्म
मोइन अली को भी ना ले लें आरटीएम
हम्म हाँ
ठीक है ना।
में बड़ी बात नहीं है।
हाँ अरे भाई
तो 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 बहुत सारी चीज़ें हैं जो चेन्नई सुपर किंग्स जिस तरीके से सोचती है उस तरीके से शायद कोई भी नहीं सोच सकता।
हाँ।
Chennai Super Kings की आप हर बार पिछले तीन चार साल में टीम उठाओगे और आप कहोगे कि भाई ये टीम प्लेऑफ्स तक नहीं पहुंच सकती,
ये तो ना हम्म,
हाँ।
लेकिन सच्चाई ये है कि पिछले तीन साल में वो दो बार जीत चुके हैं।
दो विनर। हाँ।
हाँ
पिछले तीन साल में वो दो बार, पिछले चार साल में,
चार साल में
चार साल में दो बार।
पिछले चार साल में वो दो बार आईपीएल जीत चुके हैं। सो, मुझे और एक और जो बड़ी चीज़ लगती है कि महेंद्र सिंह धोनी कभी तो होगा कि वो प्लेइंग इलेवन का हिस्सा ना हो, इस साल ना हो, शायद अगले साल भी हो सकता है ऐसा।
हम्म।
डेफिनेटली not.
हम्म हम्म हम्म,
वो हर बार आके कह देते हैं।
लेकिन लेकिन अगर महेंद्र सिंह धोनी के बाद अगर कोई प्लेयर है जिससे चेन्नई सुपर किंग्स का बहुत ही डायरेक्ट कनेक्शन है तो वो है सुरेश रैना।
हाँ। हम्म सुरेश रैना।
<laughs> अब सुरेश रैना तो नहीं है इस टीम में।
हाँ।
You never know, Suresh Raina कहें कि मैं वापस आना चाहता हूं और सुरेश रैना भी चार करोड़ में, पर एक ही प्लेयर रिटेन हो सकता था।
हम्म। हाँ। हाँ अब अब रैना जी का हो गया है वो अब लेजेंड्स लीग हाँ।
सो सो रैना जी का तो हो गया, रैना जी लेजेंड्स लीग चल रहा है।
रैना जी का लेजेंड्स लीग में भी अभी उतना वो हो सा नहीं पा रहा है
हाँ तो लेकिन आ, कहानी ये है कि यहाँ पर अगर रविंद्र जडेजा बड़े सिनोनिमस हैं चेन्नई सुपर किंग्स के साथ, तो वहाँ पर वो जो कनेक्शन है, क्योंकि ये टीम इन्वेस्ट करती है आप उन
हाँ।
रिलेशंस पर।
खिलाड़ियों में, उन रिलेशंस में, उन लोगों पर। कहीं भी आप वैसे भी अगर आप देखो, देखिए Ruturaj Gaikwad को अभी काफ़ी टाइम लगेगा एक्सेप्ट करने में कि ये Chennai Super Kings वाला बंदा है।
हम्म। हम्म।
हम्म
अभी Ruturaj Gaikwad को आप देखते हो तो आप देखते हो कि एक बढ़िया बैट्समैन, अभी आप उनको चेन्नई सुपर किंग्स का बैट्समैन की तरीके
हम्म।
बट वो ए,
हम्म।
से नहीं देखते।
एक ट्रॉफी दूर है वो, मतलब वो वाली बात है, चेन्नई की जनता जिस तरीके से मतलब सर आंखों पे
हाँ बिल्कुल ये भी है।
एक्सेप्ट कर दी।
हाँ हाँ
उठा लेती है कि वो चाहे सी ए वो MS Dhoni हो
हम्म।
जी।
या फिर रैना हो या even for that matter Shivam Dube भी,
हम्म।
हम्म
हम्म।
वो भी अगर आते हैं तो उतना ही शोर मच जाता है अचानक से कि भाई अब ये लंबे लंबे छक्के मारेगा, हमारा ही लड़का है ये तो।
हम्म।
हम्म हम्म।
तो वो एक ही ट्रॉफी दूर है बस, उतना ही है।
तो इसलिए इसलिए मुझे लगता है कि शायद यही हो। अब मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ, जो मैं सेकंड सवाल पर पहुंचना चाहता था वो ये कि और जो बाकी खिलाड़ी हैं इस टीम के जो और अच्छे खिलाड़ी हैं उनको मैं नाम लेना चाहता हूँ।
हाँ। ठीक है।
एक डेविन कॉनवे जो कि जिन्होंने परफॉर्म किया है चेन्नई सुपर
हम्म। करेक्ट।
हम्म।
किंग्स के लिए। मोइन अली सैंतीस साल के हो गए हैं मुझे नहीं लगता कि अब उनको कोई वो करना और और देखा जाए तो चेन्नई सुपर किंग्स ने
लेकिन कोई बड़ी बात नहीं होगी कि ऑक्शन में आरटीएम इनके ऊपर भी झोंक दे।
और शार्दुल ठाकुर पे भी।
लेकिन मोइन अली ने बहुत ज़्यादा मो,
शार, लॉर्ड शार्दुल लकी गाय हैं यार।
लेकिन मोइन अली ने भी बहुत ज़्यादा मतलब पिछले काफ़ी टाइम से परफॉर्म भी नहीं किया और चेन्नई सुपर किंग्स के लिए भी उन्होंने बहुत ज़्यादा परफॉर्म नहीं किया अगर वैसे देखा
हम्म।
ये लेकिन चेन्नई वाले हैं तो थोड़े से मतलब पुट्ठे दिमाग के ना
जाए तो।
हम्म।
कि वो मोइन अली से ये एक्सपेक्ट नहीं करते कि वो विकेटें कितने ले रहे हैं, वो एक्सपेक्ट करते हैं कि टॉप ऑफ द ऑर्डर जाके कितने रन मार सकते हो।
हम्म।
अब वहां पे थोड़े बहुत रिफ्लेक्सेस स्लो हो सकते हैं, जबकि उनकी लॉन्जेविटी जो है वो बॉलिंग में ज्यादा नजर आ सकती है।
लेकिन अगर अभिषेक अगर हम देखें कि इस ऑक्शन के बाद 2025 आईपीएल के बाद ये मेगा ऑक्शन है यहाँ से आगे की फ्यूचर की टीम में इन्वेस्ट करना है तो वहां पर मुझे नहीं लगता कि मोइन अली अभी वो खिलाड़ी हैं।
करेक्ट।
लेकिन वो खिलाड़ी डेरिल मिचेल अगेन तैंतीस साल के हैं
हम्म।
हम्म।
न्यूजीलैंड के लिए बैटिंग बॉलिंग सब कुछ कर लेते हैं। आ, मत भूलिए डेरिल मिचेल ने जब पिछले साल 2023 के वर्ल्ड कप में इंडिया के अगेंस्ट दो सेंचुरीज भी मारी थी तो डेरिल मिचेल ऐसा नहीं है कि इंडियन पिचेस पर नाकाम रहे हैं।
ओ हम्म।
रचिन रविंद्रा
लेकिन टी ट्वेंटी रचिन रविंद्रा भी कह रहा हूँ मैं, डैरिल मिचेल भी कह रहा हूँ, लेकिन आईपीएल में अभी तक इन्होंने इंप्रेस उतना करा नहीं है।
नहीं नहीं किया
हम्म।
इनकी भी ऑलराउंड कैपेबिलिटीज है, बट स्टिल।
चलिए रच, रचिन रविंद्रा का तो देखिए एक ही सीजन गया है तो रचिन रविंद्रा जिस तरीके से इस बार टेस्ट मैच में आकर पहले ही टेस्ट मैच में अच्छे रन भी मारे
हाँ।
बिल्कुल।
और एक यूटिलिटी प्लेयर हैं आप मान सकते हो कि रचिन रविंद्रा शायद दस सात आठ करोड़ तक जा सकते हैं ऑल पिछली बार भी ऐसा लग रहा था और रचिन रविंद्रा सिर्फ 1.8 करोड़ में बिक गए थे।
हम्म।
1.8 ये तो स्टील डील थी हम लोग
हाँ,
तो
बैठे हाँ।
अगर इसी इसी पे रिटेन करने का कोई ऑप्शन मिल जाए तो मजा आ जाए।
<laughs> हाँ।
तो रचिन रविंद्रा को लेकर हो सकता है CSK सोच रहा हो कि भाई इनको आरटीएम पर देखा जा सकता है 11 करोड़ तक की शायद इनकी वैल्यू ना लगे।
हम्म।
हाँ।
नहीं जाएगी।
इसके अलावा अगर आप देखें तो और जो प्लेयर्स हैं इंडियन प्लेयर के नाम पर दीपक चाहर अब शायद दीपक चाहर CSK से ज़्यादा वो एनसीए के लिए खेलते हैं तो दीपक चाहर को तो नहीं लेकर जाना
एनसीए।
नहीं नहीं।
चाहेंगे। ऑलरेडी एक बार दीपक चाहर और बेन स्टोक्स पर पैसे लगाकर चेन्नई पिछले दो सालों से कहीं ना कहीं थोड़ा सा चेन्नई ने सहा ही है।
हम्म। हम्म। और यही ये बेन स्टोक्स की वजह से ये रूल आया गया है कि ये अगर कोई मेगा ऑक्शन में नहीं आता या फिर ये छिछोरापन करता है कि मैं नहीं खेलूंगा हैरी ब्रूक की तरह तो उनको आने ही नहीं दिया जाएगा अगले दो
हाँ। लेकिन
पर साहा तो जीटी ने नहीं है।
साल।
हाँ सहा हाँ वो वो
अच्छा हाँ सा
That way.
वही।
हाँ हाँ।
लेकिन आ, दे, देखिए उन्होंने उनका तो बोरिया बिस्तर बंद गया था तो थोड़ा सा प्रॉब्लम हो जाता है।
ओ
कोई बात नहीं, हम भी मजेदार बंदे हैं।
<laughs> पर चलिए मतीशा पतिराना और महीश ठीक्षाना के बारे में बात कर लेते हैं। ये दो ऐसे खिलाड़ी श्रीलंका से आते हैं दोनों खिलाड़ी और चेन्नई सुपर किंग्स में खेलते हुए बड़े नेचुरल लगते हैं।
हम्म।
बिल्कुल।
कहीं ना कहीं धोनी साहब का नहीं नेचुरल लगते मैं
<laughs> साउथ इंडियन बात कही है उन्होंने।
आपको पता है ना वहां पे सिनलीज और तमिल वाला कितना वो रहता है तो क्या नेचुरल था इसमें?
मैं ये कह रहा हूँ, जब मैं ये कहता हूँ कि नेचुरल जब
दंगे कराएंगे क्या आप?
हाँ हाँ।
मैं ये कहता हूँ कि नेचुरल लगते हैं, मैं ये कहना चाहता हूँ कि वो एक या दो सीजन ही खेले हैं, लेकिन उसके बाद भी ऐसा लगता है कि येलो जर्सी में वो पता नहीं कितने सालों से खेल रहे हैं।
प्लेइंग स्टाइल। हम्म। हम्म।
ऐसा महेंद्र सिंह धोनी का उनके ऊपर विश्वास रहा है।
हम्म। और पथिराना के लिए तो मतलब MS Dhoni पहले भी कई बार उनको बोल चुके हैं, उनके फैमिली को बोल चुके हैं भाई आ, इसको टी ट्वेंटी खिलाओ, ज़्यादा लॉन्गर फॉर्मेट्स मत खिलाओ,
और हाँ।
हम्म।
उसके लिए बेटर सूटेड है।
हम्म।
प्लस पथिराना अपनी नेशनल टीम के लिए जो उनकी टीम है उसके लिए उतना बढ़िया करे ना करें, यहाँ पे जैसे ही धोनी भाई के अंडर आते हैं वहां पे भाई साहब रख रख के जो स्लिंगर यॉर्कर मारता है ये आदमी।
हाँ CSK बिल्कुल।
हाँ।
और और जब मैंने ये कहा ना कि बड़े नेचुरल लगते हैं CSK के लिए, आप इसको ना उस दूसरी कैटेगरी में मत लेकर जाइए।
सेंस
ये रेसिज्म
<laughs> मैं मैं कुछ मैं कुछ कहा है?
आ, आपकी हंसी ने कह दिया है बहुत कुछ बातें।
दूसरी दू, नहीं नहीं देखिए दूसरी चीज जो है, जो दूसरी चीज मैं कहना चाहता हूँ
मैं कुछ
हम्म।
इन विद ऑल सीरियसनेस, कई सारे क्रिकेटर्स ऐसे होते हैं वो कभी किसी फ्रेंचाइजी में दिखाई देते हैं, कभी किसी फ्रेंचाइजी में दिखाई देते हैं, तो उनके साथ एक एक ऐसा कनेक्शन नहीं बन पाता कि यार ये तो इसी टीम का बंदा है।
हम्म।
हम्म।
हाँ।
लेकिन क्योंकि ये दोनों का किसी और फ्रेंचाइजी के साथ कोई कनेक्शन नहीं रहा है और जब उनको शुरुआत से ही आपने CSK में देखा है
CSK में
हम्म।
तो आपको लगता है अरे यार ये CSK का प्लेयर है।
यहीं के बंदे हैं।
जैसे फाफ डुप्लेसी को देखकर अब जाकर लग रहा था कि वो आरसीबी के लिए हैं, कभी वो किसी टीम में होते थे, येलो जर्सी में भी वो बढ़िया ही लगते थे।
हाँ।
हाँ।
सो वो वाली कहानी मैं कह रहा हूँ। तो लेकिन महीश क्या, हाँ, लेकिन अब मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ, इस पॉडकास्ट के लास्ट फेज में हम जाना चाहते हैं और यहाँ पर मैं ये पूछना चाहता हूँ कि 18 करोड़, 14 करोड़ और 11 करोड़ की हमने बात करी।
एरन फिंच होते थे। आठ नौ टीमों में चले गए फिंच। हम्म।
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 अगर 18 करोड़ रविंद्र जडेजा को मिल रहे हैं तो वो जस्टिफाइड है। 16 करोड़ करोड़ रुपए उनको पिछले सीजन तक में भी थे, अब 18 करोड़ हैं और मतलब one of the bonafide legends of IPL
हम्म। ठीक है।
हम्म।
भी हैं, तो वो वहाँ पर ठीक है।
करेक्ट,
अगर 14 करोड़ में आपको Ruturaj Gaikwad जो कि कैप्टन है उनको रिटेन करना पड़ता है तो वो भी जस्टिफाइड है।
सही बात है।
11 करोड़ में अगर आपको शिवम दुबे मिल रहे हैं, वर्ल्ड कप विनिंग प्लेयर और ऑलराउंडर, अगर ऑलराउंडर उनको माना जा सकता है तो
अभी तो वो वाला रूल है, इम्पैक्ट प्लेयर वाला रूल है, तो ऑलराउंडर तो इनको ना ही बोलो।
इम्पैक्ट प्लेयर वाला रूल है, और सिक्स हिटिंग मशीन तो माना जा सकता है,
हाँ।
ये ये बिल्कुल है।
स्पिन बैशर माना जा सकता है, और दो फिनिशर हैं वो उनके, तो उनके भी 11 करोड़ अगर मिल रहे हैं तो भी वो सही है।
फिनिशर
हम्म।
अब मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि कोई और सा प्लेयर तो आपको इस पूरी टीम में नहीं दिखता जो आपको लगता है जिस पर 18 करोड़ और 14 करोड़ यानी कि नंबर 4 और नंबर 5 का रिटेंशन होना चाहिए, या फिर क्या आपको ऐसा लग रहा है कि ये मतलब कोई और तो ऐसा प्लेयर नहीं है जो 10 करोड़ की सीलिंग तोड़ेगा?
हम्म। हाँ।
लगता है आपको?
कौन है?
तुषार देशपांडे।
अबे यार।
<laughs> तुषार रहाणे रहान रहाणे अठारह करोड़।
अजिंक्य रहाणे। अब बोल।
मुकेश चौधरी।
मुकेश चौधरी।
समीर रिजवी को सब भूल रहे हैं यहाँ पे।
हाँ।
समीर रिजवी को हमारे यहाँ पे कपिल भाई होते थे, वो बिल्कुल पीछे पड़ गए थे।
हाँ।
समीर रिजवी इस बार सारे रिकॉर्ड तोड़ देगा।
यार समीर रिजवी, यार होता क्या है कि जब जो सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी होती है उस साल जो कोई बढ़िया परफॉर्म करके आता है
हम्म।
उसके भाव बढ़ जाते हैं एकदम।
तो उसके भाव बढ़ जाते हैं और ऐसा ज़्यादा लगता है कि वही बंदा अब आग लगाने वाला है।
हम्म।
लेकिन ऐसा कई बार होता नहीं है। मतलब अगर हम बात करें अपने
पृथ्वी शॉ की।
<laughs>
उनको तो पॉन्टिंग भाई तक एंडोर्स कर चुके हैं और बिल्कुल वेस्ट।
नहीं हाँ ये नहीं
इस बार पॉन्टिंग भाई नहीं है,
अब भैया इस बार तो वो अपने महाराष्ट्र की टीम में भी नहीं है
महाराष्ट्र की टीम में इस बार पृथ्वी शॉ आईपीएल में और जिस बातें सुनने को
वो उनको निकाल दिया गया है।
कि पैंतीस किलो बढ़ा हुआ है
आ रही हैं पृथ्वी
हम्म।
ओवरवेट नहीं, और मतलब खैर मैं तो ओवरवेट के बारे में क्या ही बात करूं, लेकिन उसके अलावा भी जो जर्नलिस्ट के बीच में जो सुनी जाती हैं, जो बातें सुनी जाती हैं, जिस तरीके की प्रॉब्लम्स बताई जाती हैं
ऐसा सुना है। या
हम्म।
और मतलब जो प्रॉब्लम्स हैं, मतलब मतलब कही तो जाती हैं, ये रूमर्स हैं।
अच्छा, तेज प्रॉब्लम हो रही है।
रुमाल चाहिए आपको? नाक थोड़ा सा आपका वो,
नहीं नहीं नहीं, मतलब
बहरा भाई
हाँ
जो जो प्रॉब्लम्स हैं, अगर वो प्रॉब्लम्स हैं तो भैया इतना बढ़िया टैलेंट दोबारा अगर विनोद कांबली की राह पर चल रहा है तो बड़ी दिक्कत है यार।
जुकाम। और नहीं यार बुरा।
यार कामली साहब मतलब
नहीं, कांबली साहब को क्योंकि देखा है अभी, कांबली साहब को
हम्म।
नहीं, मैं वही कह रहा हूँ कि देखा है और देखा नहीं जाता है कि
हम और देखा नहीं
हम्म।
उनका क्या हाल हो चुका है।
जाता, और कांबली साहब को हम तीनों ने मतलब पिछले साल, पिछले से पिछले पिछले साल ही, हाँ दो साल पहले
पिछले साल, पिछले से पिछले साल ही, हाँ, दो साल पहले।
हम्म।
जिस हालत में हम लोगों ने देखा है, वाकई में अभिषेक सही कह रहा है, देखा नहीं जाता उनको।
हाँ यार,
तो और एक ऐसा सा टैलेंट, अगेन पृथ्वी शॉ जैसा सा टैलेंट, बहुत बड़ा अजीब लगता है। और अगर वो इस आईपीएल में, और मैं तो हर बार चाहते थे हम लोग, हम दोनों तो खैर दिल्ली के, दिल्ली कैपिटल्स के लिए काफ़ी टाइम से दिया जलाकर बैठे हुए हैं अपने अपने मंदिरों में, लेकिन कुछ
डिस्कशन। हम्म। <laughs>
और दिल्ली कैपिटल्स दिया ही नहीं जा रहा उससे कोई कप वगैरह कुछ भी।
हो नहीं पा रहा है। सो दिल्ली कैपिटल्स के बारे में बात करेंगे, उनके भी रिटेंशन थोड़े से मज़ेदार होंगे।
हाँ।
लेकिन चेन्नई सुपर किंग्स के रिटेंशन के बारे में आपका क्या कहना है, ये आप कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। क्या तीन रिटेंशन होने चाहिए, क्या पांच रिटेंशन होने चाहिए? तीन रिटेंशन होंगे तो फ़ायदा ये होगा कि पैसे काफ़ी होंगे, और अगर इन्हीं तीन रिटेंशन पर जाते हैं और चौथे महेंद्र सिंह धोनी होते हैं तो आपने चार इंडियन खिलाड़ियों को रिटेन कर लिया है कम पैसों में, और अब आपके पास थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा पर्स है।
हम्म।
जो जो भी टीम छः खिलाड़ियों को रिटेन करेंगी उसके हिसाब से बत्तीस करोड़ रुपए एक्स्ट्रा उनके पास होगा पर्स में,
हम्म।
हम्म।
Chennai Super Kings के पास, जहां से वो एक अच्छी टीम बना सकते हैं। इससे तो अच्छी टीम बन सकती है, जो टीम, जिस टीम के साथ ये पिछले साल खेले हैं वहां से बेटर टीम बन सकती है।
हम्म।
और थाला है,
कोई बड़ी बात नहीं है कि सेम टीम आपको दोबारा दिख जाए, क्योंकि जो प्लेयर्स रिलीज होंगे पूल में इन पे कोई पैसा डालेगा नहीं। चेन्नई वाले कहेंगे बेस प्राइस पे सारे उठा लो और
बिल्कुल सही बात कह रहा हूँ,
हाँ।
पैसे और पर्स भी बच गया।
अपने ही है।
अब ये धोनी भाई को देंगे।
ये बा, ये बचा हुआ पैसा धोनी भाई आपका हुआ।
ये फिर से उसमें इंडिया सीमेंट के बैग में <laughs> किसी किसी को पता नहीं चलेगा, पर
<laughs> हाँ।
धोनी भाई ने अपनी जगह सीमेंट कर ली है।
<laughs> सीमेंट कर लिया।
हाँ।
पर खैर आपका क्या कहना है चेन्नई सुपर किंग्स के रिटेंशन के बारे में?
तुरंत वीडियो में कमेंट्स में जाकर बताइए कौन से हैं प्लेयर्स वो जो आपको लगता है CSK को रिटेन करने चाहिए, वो भी बताइए किसको कितने करोड़ मिलने चाहिए, 18 करोड़ का, 14 करोड़ का और 11 करोड़ का कौन सा प्लेयर है आपके हिसाब से, ये भी बताइए। और साथ में ये भी बताइएगा कि आपको ये हमारा पॉडकास्ट कैसा लगा। आईपीएल पर बाकी सारे जो अपडेट्स होंगे, रिटेंशन लिस्ट से लेकर क्या-क्या नई-नई खबरें आएंगी, सब कुछ बताएंगे हम Zee Switch पर, तो Zee Switch को फॉलो कर लीजिए। Thank you so much for watching this video.